वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंज तो फ्रेंज आज हम सिखेंगे की बार गोल्ड बेटरी चार्जर केसे बनाते हैं वह पी प्रोफेस्टनल लेवल का आज जो की रिक्वाइमेंट है बेटरी चार्जर की क्योंकि आज जो सोलार का जमान आ गया है और बेटरी आप दूसरे तक बनाते रहते हैं तो प्रोजेक में आपको बेटरी चार्ज करने के आवस्टा पड़ती रहती है तो मैं आज आपको वही सिखांगा कि आप किस तरह से आपकी बेटरी को फूल चार्ज कर सकते तो दोस्तों तो यसे तो यूट्यूब में धेर सारे वीडिय क्योंकि यह क्यूलेक होगा वहीं आपको जो बार वहल की बेटरी आपको पूरी तरह से चार्ज हो चाहेंगी तब वह आपका जो शरकीट को कट करते और चार्ज करें और यह साएकूरेट नहीं होता तो मैं आप आज को वहीं दिखांगा कि एकूरेट 0.3 0.2 तक है जो शर्कीट भी आपको दिखांगा कि केसे आपको यह बनानी है सब मैं है अब को यह सर्कीट डायग्र Penn आपको डूंगा सिखांदूगा मैं अपको एक सी क KEDA रहा हुँ कि इसके बाद मैं आपको कोई पर वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी यह आखरी वीडियो ओगी कि आउटु मेट वेटरी चार्जर तो आप बने रहे मेरे वीडियो में दोस्तों देखो अभी मेरा एंजीनियरिंग हुआ है इलेटरिंट है अब मैं बन चुक हूँ में कमप्लेट किया है घुजरात जो मेरी मधर टंग घुजरत यह थोड़ा नेंट धीकत आती तो आप थोड़ा थोड़ी सुन लिए तो मैं आज आपको दिखा देता हूं कि केसे बनाते वेटरी चार्जर वो भी प्रोटेक्शन और कट आउट के साथ में तो मैं आज आपको पूरी तरह कर से दिखा देता हूं और यहसा वीडियो आपने कभी नहीं देखा होगा तो कु चैनल को सब्क्राइब कर दीजिए बरोबर तो चालो मित्रो आप हम सुरू करते हैं चालो त्यारे तो मैं केमेरा को मैं मेरी चोपड़ी के तरक कर देता हूं आपको दिखा पूरी तरक से आप देख सके तो चलो मित्रो चालो करिए चालो तो मित्रो अभीद आप देख सकत है कि में मेरी आपसा कि यह मेरी जब में अजिनियरिंग कर रहा था तब कि इस और देख सकते हैं कि जो होपड़ी में दिख रहा कि यह वाला स्की्ट डैगराम है है और इससे चैनल डिलीट मारत etcetera यह किसी यूट्यूबर नहीं दीखा यह पहला यूट्यूबर है एक्सप्लेन करता हूं के से काम करता है पहले तो आपको 317 के 370 कि हैसी रिवाली और यह सरकीट होते हैी सरकीट डेयग्राम् और यह यूज होता है तो उस आइसी के लिए आपको चाहिए एक हीट सिंग क्योंकि वह गरम होती है तो यह गरम होती है तो इसके लिए आपको हीट सिंग लगाने पड़ेगी और देखो दोस्तों सबसे पेले आपको एक हजार माइक्रो फेरादे का 40 वोट का केपेशेटर ए 0.22 वोल्ट का यह दूसरा केपेशिटर बर आपको समांतर में लगाना है तो दोस्तों आप आपको जरूरत पड़ेगी एक ट्रांजिस्टर की जो आपके आप देख सकते हैं यह ट्रांजिस्टर है बीसी एक सोन चालिस तो बीसी एक सोन चालिस नंबर का यह यह ट्रांजिस्टर को जो इसके बेज में लगता है बेज में लगता है दूसरा दोस्तों आपको जरूरत पड़ेगी और 0.59 लिक पर आपको पचास ओमका भी चल जायेगा यह जपना ओमका रहे पर पचास Оום का भी रेजिस्टर चल जाएगा और दूसरा दोस्तो मैं आपको बता देता हूं आपको जरूरत पड़ेगी यह 400 60 सृत्य रोम का रेजिस्टर है दूसरा मैं बात करें 120 रेजिस्टर है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि यहां से आपको जो होता है यहां प्लस और माइनस जोड़ देने का फिर इसको आउटपूट जो मिलेगा जो यहां पे बेटरी जूड़ जाएगी आपकी बार ओल की जो भी बैटरी होती है तो वह बेटरी आपकी यहां पे प्लस और माइनस जहां पे दिखा है लिखा है वहां पे जूड़ जाएगी तो दोस्तों आपको पहले यहीं समझना पड़ेगा की रेक्टीफायर की कैसे बने वह तो आप देख सकते यूट्यूब में जो रेक्टीफायर चार डायोड जो च यह जो आउट्पुट है उसमें यहां पर रेक्टीफायर वॉल्टेज इनकले गई वह इस सरक्ट में जुड़ेगी और इस सरक्ट के आउट्पुट में जो यहां पर बेटरी जुड़े यह तले आपकी यह जो सरकित छे कंप्लेट्ले पूरी हो गई है और यह प्रोफेस में नहीं होती पर इंग्लिश में आपको तकलिफ होगी इसलिए हिंदी ठीक है तो दोस्तों यह सरकीट आपको देख देखके बनानी है वीडियो को पोस्ट भी कर देने का जरूर लागे तो अन्हें सरकीट पूरी तरफ से बन जाएगी यह 100% वर्थ करते क्योंकि यह मेरी एंजीनियर की चोपड़ी है देख रहे हैं और दूसरा यह रेटिंग यहां पर देख सकते हो पर उसकी आपको कोई जरूरत नहीं है तो दोस्तों जो आप यह सरकीट बनाओगे तो उसमें से कई वस्तुए आपको नहीं मिलेगी तो आप बैंगूर से भी ले सकते ओ चलो आप में वीडियो में आ जाता हूं फिर से देखो दोस्तों अब देखे देखो आप जो सरकीट में ने दिखाई वह आप सांतिसे और बावपुरवक बनाना और जो सरकीट है वह पूरी तरह रियल है सची है और मेरी एंजीनियरिंग की चोपड़ी है उसमें ही सईली ह तो आप देख सकते हैं कि यह रियल सरकीट है और दूसरी बात दोस्तों कि यह जो चोपड़ी है आप पर्चेश भी कर सकते हैं यह कोई फ्रॉंसर वीडियो नहीं है पर लेकिन दोस्तों लुकेन ओल्सो भाई इस बूक इन एमजोन एन बैंगूर वेबसाइट और इस बू बैंग्लिश लेंग्वेट तो इस बूख यह जो बूख है मैंने तो लिए जो कि 25 रूपया मैं मैंने ली थी तो आप भी पर्चेश कर सकते हैं वह रेक्टीफायर की जो बात है तो मैं आपको बता दू कि यूट्यूब में भी वीडियो मिल जाएगी कि रेक्टीफायर ज चोखड़ी रेक्टीफायर बनाते हैं तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी मुझे लगता है तो जो बात है वह होगी आपको जो आमूग केपैसिटर होगे वह आपको नहीं मिलेंगे आमूग बजार में जो की रजिस्टर मेंने बदाए 56 ओम का जो रजिस्टर तो मिलता और आपको एक क्यूरेसी चाहिए तो आपको वही लगाना तो आपको वेबसाइट से बाइ करना पड़ेगा रजिस्टर और जो कुछ है तो आप बाइ कर सकते हैं तो मैं दोस्तों आप बता दू मैंने जो प्रोजेक्ट बनाया था सोलर ओन ग्रीड इन्वर्टर तो उसमें यही मैंने यूज किया था बेटरी चार्जर तो यह कंप्लेटली वर्ट करता है और आप भी उसे बाइ कर सकते हो तो दोस्तों मैं बता देता हो रेक्टी फायर जो चोकड़ी वाला जो होता है वह कैसे बनाते तो चलो दोस्तों वह भी हम देख लेते ताकि कोई आपको दि सुन दो तो यह वीडियो इंट्रेस्टिंग भी होगा आपके लिए क्योंकि यह सोटा का रियल है और दोस्तों आप बनाओगे आपका सक्सेस हो जाएगा तो आपनी चैनल को लाइक कर देंदा क्योंकि हमारे चैनल में इसे वीडियो आते रहते हैं ओके दोस्तों आगे सु दिखा देता हूं कि कैसे हो जो रेकलिक फायर है दो टाizer टाइप के आते हैं उसमें जो प्यला है तो दोस्तों डूरेकटि फायर इसमें यूच कर सकते आप पहला है सेकंडरी टेपिंग फूल वेव रेक्टिफायर और दूसरा है फूल वेव रेक्टिफायर चार डैवड यूज होगे उसमें तो पहला आप जो यह है यह आपको दोर के दिखाता हूं तो यह रेक्टिफायर में सो प्रथम तो आपने जो ट्रांस्पोमर यूज होग यह ट्रांस्फोर्मर में दोर देता हूं यहां पर 230 वल्ट ऐसी और यहां पर जो पेला है उसमें सेकंडरी टेपिंग भी मोजूद होगी यह वाली तो दोस्तो आप एक डायवस करके वह इसको वी बायस करके गए और यह दोनो सब्सक्राइब दूसरा बाइर यह से ज्वेंट करें आप लए सकते हैं तो यह मैनस और यह प्लस और यह मैनस तो दोस्तों यह है तैयार हो गया हमारा रेक्टिफायर आप ऐसे बना सकते हैं यह डायोड है यह आपको कैसे भी डायोड होगा जो कि 4007 यूज़ कर सकते हाठ 4007 कि 4007 यूज़ कर चक्ते हैं दोनों यूज़ कर सकते और की जो साइज बड़ी लगाएंगे मोटी लगाएंगे तो आपका ज्यादा अच्छा बनेगा और अच्छा चलेगा यह जो केपेशिटर है उसकी वेल्यू यहां पर लिख देता हूं तो आपको अच्छा रहे उसकी वेल्यू है केपेशिटर की वह है सूर्ता लिस्सो यूएफ एंड पत्चास वल्ट तो यह रेक्टिफायर हो गया उसको यह रेक्टिफायर को हम लोग गुजराती में कियते हैं के सेकंडरी टेपिंग रेक्टिफायर और इंगलिश में भी सेकंडरी टेपिंग ही कियते हैं और दो डायोड वापराई से दो ड में आपको बता देता हूं कि उसके और पैसे यूजर सकते हैं शेमें ऊप क्या करेंगे आप आपने वही दोस्तों ऐता नो steep live invest कर लिया वहां पूर Typically नहीं होगी कि यहां पर प्लस देना है यहां पर और यहां-पर आपकी आपका दोंगें तो नियस्राइट के ओप्रेट हो जाएगा फिर आपकी बेटरी तो यहां पर जुडी है यहां पर यह तो यहां भी सप्लाई करके चार्ज करता रहेगा और जब हो जाएगी तब इसमें रिले की जगा यह ट्रांजिस्टर है तो रिले की जरूरत ही नहीं ही सर्कित में आप जो होकट में जो विडियो यूज होता है तो दोस्तों यहां से आपकी जब बेट्रीचार्ट हो जाएगी तो यहां से आप की कट आउट हो जाएगी और बेट्रेट्र नहीं हो दो यह रेक्टि फाइर पहला नंबर का कम्प्लेट हो गया दोस्तों और आपको यह साल अब इसको पोस्ट करके भी देख सकते हैं तो अब दूसरा नंबर का रेक्टीफायर जोकि फूलiva bridge By-open उसको बॉलते ब्रीज ब्रीज मतलब 4 डयोट को ब्रीज बोलते तो आप पर ब्रीज भी यूज कर सकते है इसका नाम फोर यूजिंग फोर डैवर भी बोल सकते और ब्रीज बुरी तो दूसरा नंबल वाला जो रिप्ल मैं यह पर दोरोंगा उसको आप फूले वरूस रेक्टिफायर भी बोख सकते हैं तो मिः यहां पर दोर रहा हूं तो देखो दोस्तों के से 2 डायोड होते हैं और यह से भी डोर डायोड सामने लाइं में होते हैं तो दोस्तों यहां से इसको जोइंट कर देते हैं और वहां से भी इसको कर देते हैं तो देखो दोस्ते Allison a मैं जो केपेशीटर लगेगा यहां से और वही केपेशीटर हमें . यहां से देने का और यह दोनों जगा पे लगेगा तो आप में दिखाई देता हूं तो आपको कोई पाचर से प्रोब्लेम नहीं होगी देखो यहां पे बसवन 30 वोल्ट आप देऊंगे उसको सप्लाई देना पड़ेगा आपने देश हुए ने तो एक वायर जैसे ट्रांस्फोर्मर नो यहां यहां के तो पंशो आठ वापर रसो तो यह वद्धू सारू अठावन शो यह तम्हें वापर इस्टाको अठावन सो जे यह वी सिसा रस्चे अने केपेसिटरे में तमने की दूने इप्रमाण इज वापर जो के शूर्ता लिशो माइक्रो फेरादे अने 50 वोल्ट नू न्याओत प्लस मोर्व से नाया मायनस मेर से तो यहलो मायनस मेर से तो wipes अउपर देवानओ वाइर आइर अटसर बेधर वार जर रसो जेवी चाला थाई जाए यहां बेट्री माँ जेम तमने किदू चार्जिंग शत्ति रेशेन ओटो कोट आउट छे एटले तमार वधार ब्याने फिट छे एटले मीत्रों में तमने जेम किदू इप्रमाणे तमें रेक्टी फायर माँ आ बेए सर्कित वाप्ति शको आके तो होई तमारू साचू छे तो मीत्रों आ शर्कित बनावीन पची तमें आ शर्कित में जोड़ी दो एटले आपके जो सर्कित होगी वह चालू हो जाएगी ओके दोस्तों तो आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेर एंद सब्क्राइब कर देना ओके दोस्तों जेसिक रश्न मित्रों मी आपको यह जो सर्कित बताई आपको वह आपको अच्छी लगी हो तो हमारा वीडियो लाइक शेर और सब्क्राइब करते रहे ना तब तब के लिए जय हीन जय भारत भारत मता की जय वन्दे मात्रम